हाय फ्रेंड, आज मैं आपको ये बताऊंगा कि Crankshaft में जो है ये जो नीचे दिखा रहा है, ये फ्रंट में जो flange लगता है, इसका Lagana के मतलब क्यों ज़रूरी होता है। तो आज हम आपको इसी के बारे में जो है पूरा कंप्लीट डिटेल से हम आपको बताते चलेंगे। क्योंकि ये जो है जहाँ पर हमारा क्रैंक लगा होता है वो गियर केस कवर जो होता है, तो गियर केस कवर में जो होता है जो फ्रंट ऑयल सील होता है उसी को सीलिंग करने के लिए जो है ये crankshaft का ये flange लगता है। क्योंकि जब ये flange लगता है तो इसी के ऊपर जो है हमारा ऑयल सील जो है आ जाता है, जिसके वजह से जब इंजन चलता रहता है तो वहाँ से लूब ऑयल लीकेज के चांसेस ना के बराबर हो जाता है। इसीलिए ये जो है बहुत ही ज़रूरी होता है। ये देखिए, ये इसमें हम आपको दिखा रहे हैं, ये देखिए गियर केस कवर में जो है फ्रंट ऑयल सील कहाँ लगा रहता है, तो उसी के बाद जो है ये flange को लगाते हैं। अब फैन flange जब लगा देते हैं तो जो हमारा ऑयल सील होता है वो कंप्लीट जो है इसी flange के ऊपर आ जाता है, जिसके वजह से इंजन जब चलता है तो लूब ऑयल की लीकेज यहाँ पर नहीं होता है। या तो अगर भविष्य में जैसे कभी भी ऑयल सील अगर थोड़ा सा भी वर्न आउट होता है तो यहीं से जो है लूब ऑयल का जो है सीपेज स्टार्ट हो जाता है। और flange लगाने के बाद ही जो है इसके ऊपर ये देखिए हर एक का सिस्टम अलग होता है। किसी में जैसे ये पुली होता है जो हमारा मेन फैन को जो है ड्राइव देता है, ये लगता है। किसी में इसी के आगे जो है डैम्पर भी लगता है, वाइब्रेशन डैम्पर जिसको बोलते हैं, कि जो भी जर्क रहता है तो उसका उसको जो है वो वाइब्रेशन डैम्पर जो है उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। तो किसी में जो है वो वाइब्रेशन डैम्पर भी लगता है, वो flange के ऊपर ही लगाया जाता है। तो इसी तरह जो है ये देखिए, ये इसमें हम आपको दिखा रहे हैं, इसमें देखिए flange के ऊपर जो है ये वाइब्रेशन डैम्पर जो है ये लगा हुआ है। इससे क्या होता है कि जब ये इंजन चलता रहता है तो यहाँ से लूब ऑयल लीकेज ना के बराबर हो जाता है, जिससे जो है इंजन स्मूथली जो है चलता रहता है। इसीलिए ये flange जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, जो इंजन को जो है फ्रंट सील जैसे जहाँ भी लगता है गियर केस कवर के ऊपर, वहाँ से लीकेज ना के बराबर हो जाता है। ये देखिए, ये हम दूसरे मॉडल का भी इंजन हम आपको दिखा रहे हैं, क्योंकि लगभग जो भी कोई भी कंपनी का इंजन होगा उसमें जब फ्रंट में गियर केस कवर में जो ऑयल सील लगता है, जिसको फ्रंट ऑयल सील बोलते हैं, तो उसी के जगह पे जो है ये flange लगाया जाता है। तो इससे क्या होता है कि जो भी वहाँ से कोई भी लूब ऑयल की लीकेज नहीं होता और वो ऑयल सील ही जो है उसको सीलिंग किया रहा है, सीलिंग किया रहता है। ये देखिए, इसमें हम आपको वाइब्रेशन डैम्पर भी दिखा रहे हैं कि जैसे ये देखिए सिक्स बोल्ट लगा हुआ है कैप स्क्रू, जो हमारा ये flange के ऊपर ही लगता है, क्योंकि flange के ऊपर जैसे जो भी हमारे कैप स्क्रू के लिए जो थ्रेडिंग होती है उसी पर जो है ये वाइब्रेशन डैम्पर जो है लगाया जाता है। इसीलिए जो है ये flange जो है क्रैंक का जो है बहुत ही ज़रूरी है। इसमें देखिए हम दोनों एंगल से दिखा रहे हैं, जैसे साइड व्यू भी दिखा रहे हैं तो उस पर जैसे आपको हर चीज़ क्लियर हो जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसको लाइक सब्सक्राइब हो सके तो अपने दोस्तों और फ्रेंडों को भी और तरह टेक्नीशियन को भी इसको सर शेयर करें जिससे उनको भी जानकारी हो।